हो गया गुड मॉर्निंग आपरीबरी हम कल एरिया के बारे में बताये थे आपको एरिया के कुछ ग्राप भी बताये था पहले हम उसका ग्राप बता जेते हैं किस फंसन का किस तर्ग ग्राप होगा इसको आपको दिमाग में रखना है इसके बाद हम आपका देखेंगे ठीओरी जब ठीओरी बन जाएगा एरिया का ग्राप बनाने जान जाएगा तो एरिया आपका बिल्कुल असान हो जाएगा और एरिया को बनाना है अपने से बनेगा अप जो अपने से कहसे बनाइए उसी पर हम काम कर रहे हैं आपका चलिए कल मैंने बताया था आपको ग्राप में x ब्रावर a y अक्सिंस के पेरलल और y ब्रावर b भी अक्सिंस के पेरलल ग्राप बताये थे इसके बाद y equal to mx plus c इस टाइब का ग्राफ बता दिये थे अब चलते हैं इसी पर काम करते हम बताये थे ग्राफ y equal to mx plus c इस टाइब की बात करते हैं y equal to mx plus c देखो तो mx plus c है इसका अगर आप इससे बता बनाने देखो एक दम एक लाइब बनाना है तुम लग को या देख के बनाना है इस तरह से बताओ तो c है plus में की minus में plus में अगर यह 0 देंगे तो y कमान c इस टाइब से आप देंगे that is graph of the line y equal to mx plus c y equal to mx plus c यह पॉइंट अगर 0 देंगे जीरो और सी पर यानि यह दूरी आपका सी होगा यही आपका औरीजिन है जीरो जीरो यह पॉइंट की बात करेंगे आप तो यहां पर देखो y 0 मैंने कहा था यहां y 0 y 0 देंगे अगर को क्या होगा माइनस c ym माइनस c ym और 0 इस तरह से आप पूट कर सकते हैं x बाबर 0 तो y equal to c y बाबर 0 तक सिकल to minus c ym देखिए इस तरह से भी निकाल करेंगे आप पूट करके बना सकते हैं graph this is very important graph of the area इस तरह से आप देखिए अगर खोई आपको कर दे एक्जामपल में इस तरह से y equal to 3x plus 5 इस टैप से अब देखिए तो plus है यहां अभी हम लिख देते हैं और एक्जामपल ने देखिए गराफ और बनाते हैं y equal to mx minus c अब देखिए तो minus c देंगे तो कहां पर इकटेगा कैसे काट होगी तो जानते हो y यह y dash x dash और x देखो तो x का मान 0 put करो देखो अपने निकलेगा x का मान 0 y is equal to minus c minus c का होगा y नीचे होगा यह होगया 0 x का मान 0 y का मान minus c यह पॉइंट आपका होगया minus c यह नीचे की ओड़ लेंगे तो यह minus c होगया हलांकि distance कभी निकेचिव होता नहीं है इसलिए इसको छोड़ दो c minus c अब आईए y ब्राबर 0 y ब्राबर 0 रखो 0 तिसार एक पलस बड़ यानि x is equal to c y m x का होगया c y m this is a graph of the line y is equal to m x plus c m x minus c sorry minus c m x minus c इस टाइब का graph देखिए यह आपका graph है आप example देखिए आप example से पकर लिजेगा देगा y is equal to 3 x minus 5 पाइब जैसे मानस दिया इस फंसन पर नीचे के ऊपर पलस रहेगा तो ऊपर इस तरस कातेगा मानस रहेगा तो इस तरस कातेगा तुम दोगो पैरलल है केवल नीचे और ऊपर यहां मानस से नीचे कटेगा तुर्द ग्राब बनाएंगे इस तरह से y is equal to 3 x minus 5 3 x minus 5 तुर्द ग्राब बना देंगे एगर आप देखोगे 0 रखोगे तो y कमान यहां पर कतब करता 0 minus 5 और यह देगा 5 by 3 यह क्या देगा 5 by 3 और 0 देख यह तुर्द ग्राब बना लिएगा चुक्कि आपको point out भी करना है यह point out भी करना है ग्राब में किस point से है तो कि उस पमें area में हम definite integral में परते थे यह से भी यह व्या आप लेंगे यह से भी यही आप point out करना है आपको कहाँ पर से जा रहा है ग्राफ तुर्द देख देखे ग्राफ बनाने लिए आपको सीखना है जल्दी लिखिए राइट डाउन मेरे साथ जुरे हुए हैं निखिल कुमार बाल किसोर कुमार कुमार कुंदन भारती अविजीत कुमार नियन कुमार राय सुजीत कुमार अनिल जाजब सुपॉल से हैं आसिस कुमार पंडित राहुल कुमार रन्जन नितीश कुमार भागलपूर दिवाकर कुमार संतोष कुमार बिहारी बाल किसोर कुमार नितीश कुमार अनिल जाजब सुपॉ रोहित कुमार, सतीष कुमार, रुक्मिनी आरिया, संतोस कुमार विहारी, सोनु कुमार, बीके सुमन, हिमान्सुराज, सोनु कुमार भागलपूर, विशाल कुमार बाका, आधित अनन्द, पप्पु कुमार जादप, बिहार इंडियन, अच्छा, बाबुल कुमार, प्रिंस कुमार, दिल्खुस कुमार बिहारी, बिजय कुमार, अमर कुमार कतिहार, पूजाराथर, हिमान सुराज, निखिल कुमार, बिनित कुमार सिंग, राजपूत, बिशाल कुमार बाका, आदित तानन, रमन कुमार, बरसा रानी, बेल बालकिसोर कुमा निखिल कुमार, सोनु कुमार, राहुल कुमार, अभिजीत कुमार, परसंजीत कुमार, राहुल कुमार, विशुजीत सिंह, राहुल कुमार, विबाबुल कुमार, अनन्द जा, विशाल कुमार, रमन कुमार, अनन्द जा, संतोष कुमार, ब्यारी बालकिसोर कुमार, जुही गुपता अनन्द जा आप इस ग्राफ को देखेंगे और इस ग्राफ से आप समझेंगे कैसे हमको डायट ग्राफ बनाना है इसी में एक ग्राफ आप को मिले एसी का सौर मेरे क्याल से अगर हो जाए तो बोले ना एक्टिवेट हो रहा है नीचे में फिर जी जो भी पैसा भेज़ें नीचे में अक्टिवेट कर रहा है आज हो जागा है अक्टिवेट जल्दी लिखिए हो जाएगा तो बोलिए फिर से देखिए इसको डाइट बनाना है गराप हम गराप बनाने फिर से देखिए आपको दिखाते हैं वाइज इकल टू एम एक्स पलस सी इस टैप नेचर का जो भी रहे यहां त्री एक्स पलस टू यहां फाइप एक्स पलस नाइन वाइज इकल टू फाइप एक्स पलस न तो नीचे बनेगा graph, this is equation of state line in slope form, यह state line का equations है, 11th में आप पढ़े होंगे, यह slope form का लाता है, वहाँ सर 11th में जो लड़के पढ़े होंगे, उनके लिए easy होगा, वहाँ पढ़े होंगे इस टाइप equation, चार पांच equations है state line में, और वो equation में यही equation है पहला, बताये होंगे सर, खैट, यहाँ देखिए, अगर इस टाइप का होगा, तो आप point out करेंगे, एक बार x का मान 0 करेंगे, तो x का मान 0 है, 0 है, y equal to c, फिर y equal to 0 देंगे, x का मान निकालो, यह 0 होगे, ज़रा के minus c, बटे m, minus c by m, देखो तो x 0, y positive, x 0, y positive, यह न, इस टाइप की बात करते हैं, सी, एक बडा आपर 0, 0 रखे, तो y क मान कितना निकल गया, c, x का मान 0, तो y का मन c, चुके c positive है, तो y positive के ओर जाएगा, c positive है, y का मन positive है, तो positive है तो positive यहर, इसर इसर negative, y का मान 0, yüz कौन एक्स, स्टेट लाइन को मिला दो इस इज़ ग्राफ ऑफ दो फंसन जग्राफ ऑफ दो लाइन वाइज इसको हम लोग कोडिनेट जो में जब पढ़ेंगे इसी को हम लोग करते हैं इसको आप लोग हिंदी में अगर पढ़े होंगे तो ढाल का जाता है इस टैप से अगर यह माइनस रहा तो देखे तो वो एक्स का मौनगी दूँ दो तो य कंवा निंगेटीब यदर होगा दो हिदर होगा अगर आप डायलेक्ट अगर चाते हैं कि पॉइंट पर ना लें तो डायलेक्ट भी ग्राप खिच सकते हैं पलस C है तो उपर C पर खिचाएगा और माइनस C है तो नीचे C पर खिचेंगे इस टैप से दुनों एक ही टायलेक्ट का ग्राप होगा देखो तो पैरलल नहीं लग को पूछ दिक्कत है तो पूछ सकते हैं कि ने को कुछ दिक्कत है तो पूछ सकते हैं नहीं मिटा दूँ हो गया आईए देखे तो इसे मुगा य इकल टू एम एक्स देखे तो पलस C य माइनस C है पलस C य माइनस C है देख लीजे पलस C य माइनस C है नहीं हुआ है है मतलब नो सर नो सर क्या नहीं हुआ है बोलो कि क्या चीज नहीं हुआ है कि दिक्कत नहीं है ठीक है वाइज कल टू एम एक्स देखे तो पलस सी या मानस सी है नहीं है अगर दिखना कोई कौetah कि दिक देखे नहीं हो इसमें तो अगर कोई कौंस्ट कहें नहीं है इसको डानका WWE अखर किये यह जब भी गजरेगा y enough यह जीड़ा गया जीरू-जीर यह गदेखना पलस सी मानस सी नहीं है तो यह जींज जीए 7Z to three x इसका graph कैसे बना होगे x है three x देखो तो constant है plus है five nine है यह nine है यह नहीं है तो यह origin से गुजरेगा काँ से गुजरेगा origin से गुजरेगा धियान रखना यह आपको दो जगए काम देगा यह graph जो बता रहें आपको दो जगए काम देगा क्या देगा यह origin हो गया जीरो जीरो जब भी देखना कोई constant नहीं है यह origin से गुजरेगा काँ से गुजरेगा origin से गुजरेगा अगर constant रहेगा constant रहेगा कोई भी plus या minus में तो origin से नहीं गुजरेगा अगर कॉश्टेंट नहीं है तो और लिजिन से गुजरेगा दमाग मों बैठाए ये एकदम दमाग मह बैठाए हैँ और बढ़ा लिखें। और बढ़ा लिखें। परहा लिखें। छृत्वी के बढ़ा लिखते हैं। कुछ जगा बोर्ड नेन है सम्झाने में बनता नहीं है देखो एक ही जगा पर देता है इस तरह से दिक्कत हो जाता है इसलिए इधर लिखें तो इधर से बड़ा बताते हैं देखिए तो कहीं कोई दिक्कत होई तो बोलो पॉइजार है फी पॉइजार नियू स्टुडेंटों नहीं लिए हो तो 35 रुप्या लगेगा 35 रुप्या भेजोगे कल से एप पर जाएंगे हम जिसको भी बड़ा लगे भुला लगे भी हम एप पर जा रहेते इस्टाप बोल दिया काजबर चुरो दिए नोटिक दे दिज करेंड़ के कल से आप परना प्राया कल से एप पर चले जाएंगे इस तरह से रहे इसक्र zijकोनी को दिकता यहां तक में क्ल्दिक है तो पुछिए है दिकस्राया तो पूछिए नहीं आगे बढ़िए निस गण आपको पकड़िएगा यही ग्राफ पर आपका बनेगा एरिया इसी ग्राफ पर आपका क्या बनेगा एरिया बनेगा नहीं तो दिक्कत होगा ग्राफ एरिया बनाने में ग्राफ को पहले बनाओगे तभी एरिया निकलेगा सटिक नहीं तो नहीं निकलेगा कुछ-कुछ एरि लेकिन सब नहीं बनेगा एरिया अब देखिए इस तरह से ग्राफ हम बता दिया आपको वाई इकल टु मॉड एक्स इसका ग्राफ कैसे होगा वाई इसकल टु मॉड एक्स यह सब हिटर चीज है इसका ग्राफ पढ़ना भी चाहिए ऐसे 11 समय सर बताएं होंगे आपको जहां अभी आप पढ़ें होंगे बिल्कुल बताएं होंगे है ना अब अब भी कहता है बंटी प्रताब भी पीट कीजिए पहले क्या होता है जब मिचान लगते हैं तो पीट कीजिए सबका खुल झाएगा नहीं खुला है तो अपना ज़ननो उसमें भेजो दूसरी एक इस लड़का का एप खुल चुका है कि एक इस लड़का का एप को जागा है Twenty one लर्के का एप कुल चुका है बाकि तीनसट च topl do that कि उसमें डाले हैं आज देख करके हम देखते हैं किसका कहा प्रॉब्लम है हम आप बैठेंगे देख लेंगे मॉअच की यह प्रॉच्छ या धिव्लम होता है मॉट का प्रभषा जानते हो तुम देखो कैसे बनाओगे अर रियाद रखना है आपको कैसे बनाओ गए यह x positive x greater than 0 और यह कहता है 0 होता है इफ x ब्रावर 0 और minus x होता है इफ x less than 0 attention everybody जाद ध्यान दीजिए कि sir modus का फिल्लियों आप देखेंगे कि x greater than 0 यानि x that is x positive then mod x is equal to x and x negative that is mod x is equal to minus x and x equal to 0 that is value of the mod x is 0 यानि आप देख रहे हैं अगर यह positive है x को अगर mod x है तो x positive है तो positive value x negative है तो negative value और x zero है तो zero इसी पर graph बनाएंगे इसे हमको कहोगे हम डाइट graph आपको बताते हैं जगह छोड़ करके बताएंगे आपको देखे इसका graph बनेगा इस तरह बनाओगे direct graph बनाओगे देखो हम कैसे डाइट बनाने graph सिखाते हैं आपको कहता है एक्स बितर में कितना है mod में कितना x है x बरावर 0 रख लो अपने मन से इसको 0 कर लेना है जीरो कर लिए यानि जीरो से निकलेगा यहीं नहीं है आपका यानि ग्राफ आपका बराबर इदर जाएगा और बराबर इदर जाएगा यह हो जाएगा वाइज इकल टू मॉड एक्स पोजेटिव है पोजेटिव वाइज इकल टू मॉड एक्स यह इदर निगेटिव है नि negative minus x और यह y is equal to positive x इस टाइप का ग्राफ देखो इसमें अगर तुम देखोगे तो तुमको हम बता देते हैं डाइड ग्राफ किजने का तरीका कहीं कोई जल्दी नहीं बताएगा अगर कह देगा x minus x minus 2 देखो एटेंशन ये ग्राफ देखो मौड x minus 2 कैसे होगा तुमत बताओगे भीतर वला को क्या करना है आपको जीरो भीतर वला को क्या करना है आपको जीरो तो बोलता है x minus 2 देखो देखो तुमत खिचने बताता है ग्राफ आपका एक ट्रीक बुझो ये ग्राफ खिचने का ट्रीक है फटा पड़ खिच दिए एक्स इसकल टू टू तू ये वान ये तू इसे जाएगा यही है आपका लाइन और ये खिचो ग्राफ किस पर खिचाएगा किसी type का ग्राफ किचेगा भी अकार का ग्राफ होगा अकार क्या होगा इसका shape लोटीश ट्रीक से कि एक्सवाबर क्या आजएगा इंप्लाइड माइनस वण नीचे ही लिखो एक्सवाबर क्या आजएगा माइनस वण किस पर ग्राप बनेगा माइनस वण यहने माइनस वण एक्स डैस एक्स वाई वाई डैस देखो इस तरह से उखाई पैरलर लाइन की जना बिंदा दे करके के घरे को इस तरह सो भी अकार का मानस बन प्रख़ाभ बनेगा किनि को कोई दिक्कत है आख कि देखो यहां जीरो धिटर्भ ला गहाई को जीरो करो निखिल इसको जीरो करो बढ़्स की सब्सक्राइब करते हैए उतने दूर यह ऋन्हें जा और यहीत कामान क्वागा हूए ऑद इसरो में अनिकल गए तू फोरτι निंगेटी एसका मौन्ए दाना इसकर फिरस लगय है और यह ब्रावर हो यह इससको फडिन देते हैं यह रिए ब्रावर यह दिए को ये भी बड़ाबर ये बड़ाबर है आपका ये भी बड़ाबर होगा इस टैप से तो इस टैप से आप देखेंगे इसका गराफ आप खिश सकते हैं मौड का गराफ जहां भी देखेंगे आप मौड का गराफ आप से बंद सकता है किनी को कोई दिक्कत है तो पूछ सकते है किनी को कोई दिक्कत है तो पूछ सकते हो है दिक्कत जल्दी लिखो किनी को कोई दिक्कत है हो गया जर हो गया कि अध्यान दो अब इस टाइब का ग्राफ पढ़े हो एक्स भाई फलस वाई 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 बीजिकल टू वन इस टाइब का ग्राफ इस तरह का ग्राफ देखे फिर तो एक्स भाई ए पलस वाई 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 वीजिकल टू वन सब को दिखाए पर रहोगा इसका ग्राफ कैसे बनाओ इसका नेचर बुझो सबाओ इसका नेचर देखने के लिए नेचर हम देखते हैं इसका क्या नेचर है हम देखो कैसे ग्राफ को बनाते हैं तुम लोग त्वरस धियान देना एटेंशन प्लीज यही आपका है एकस एकसीस और वाई एकसीस अब आईए देखिए कैसे काटोगे तुम बिल्कुल दोनों पोजिटिव है एकस भी पोजिटिव याई भी पोजिटिव है एकस के बारेते कितना है एकस के नीचे कितना है एकस यहां पर कहीं पर भी होगा यह जीरो पर य बटे कितना है इसको मिला दो इंटरसेप्ट फॉर्म क्या है इंटरसेप्ट फॉर्म है कोडिनेर जोमेट्री में आप पढ़े होंगे अगर सर पढ़ाए होंगे यहां आप पढ़े होंगे तो X के बटे कितना है A A A पर कार दिया X axis को X बटे है तो X इसको A पर काटेगा और Y बटे B है तो Y axis को B पर काटेगा और दोनों पॉइंट लेके मिला दो This is equation of state line in intercept form X by A plus Y by B is equal to 1 इस टैप का ग्राप किनी को कुछ कहाना है समझमा गया बना दोगे यहाँ देखो एक जामपर के तोर पर देते हैं X Y 2 plus Y Y 3 is equal to 1 3 है घुम गया तुरत बना दोगे तुम लोग देखो और एक नेचर यहाँ 1 होना चाहिए यहाँ क्या होना चाहिए 1 होना चाहिए हाँ positive है जीरो से positive लिए यह की ओर Y यह भी positive है जीरो से Y की ओर इस step से देखो यहाँ 1 होना चाहिए 1 है इने की 2 3 रहगा तो नहीं होगा 1 ही होना चाहिए यहाँ तो 1 है और X Y 2 plus Y to 3 X को कितना पर कटेगा 2 पर गिंती कर लो 1 2 यह होगी आपका 2 0 तो फिर देखो Y को 3 पर यहाँ होगी है 1 2 3 मोटा मोटी 3 0 और 3 यह Y यह Y डाइस यह X डैस और यह कितना अब मिला दो 3 और 2 है मिला दीजिए यह नहीं कहल गया X Y 2 plus Y Y 3 इकल तो 1 ग्राफ यह होगी आपका ग्राफ Very Simple किणी को कुछ दिक्कत है है तो बता सकते हो तुम किणी को दिक्कत है तो पूछ सकते हो कोई भीiba duyuten良 sakes सकते हो तुम by a clear हो गया आव इसी में देखो तुम को पार्ट दिखाते हें इसी में पार्ट है आप कैसे बिचलित हो जाएंगे दिमाग डाइभार्ट आपका होने लगेगा क्या करें तो उसको एकटम easy way में लिजिए मैज को और उसका process जानिए देखो अब इसी formula लाना है सबको कोई भी equation रहे general equation रहेगा आपका इस तरह से example देते हैं 2x plus 3y is equal to 12 इसका equation बनाना है this is equation of state line equation of state line, subtraction पर जा रहे हैं आपको हम बता देंगे subtraction पर भी जा करके पहले हम आपको तोर्ने सिखाते हैं subtraction के यहां मानस रहेगा तो इदर लेंगे इदर मानस रहेगा इदर लेंगे और क्या पलस मानस में क्या अंतर हैं बता देते हैं अब देखो 2x plus 3y लाइब इस टाइप का इक्विसन यह मानज से पहले बता रोते हैं तब तुमको घांगे लाइश इस का बात करेंगे देखो यह पलंस हरे तो प्लंस लाएंगे क्या होगा एक्सवाई एक्सवाई फिलड़ वाई इस माइनसotti के साथ law is equal to one, तो जा हो तो x positive x positive इस तरह से x positive a zero y क्या है negative negative zero minus b मिला दो, इक्वेशन ओप state line equation of state line x y minus y by b is equal to one, क्या है, नहीं समझ माया, कहीं है दिक्कात, बोलिए, मायनस ला भी समझ मागया होगा, जो भी लेंगे, अगर ये plus रहेगा, ये minus, ये minus में, ये plus में दर लेंगे, इस type की बात, अगर इस तरह से क्वेकर दें, आपको minus x y plus y by b is equal to one, तो जाखोद लिख सकता है, x y minus a plus y by b is equal to one, तो ग्राब किधर बनेगा, ये जो को x का मान माइनस में है, minus a zero, और y plus में है, तो zero भी मिला दो, बन जाएगा, अब है कहीं दिक्कात, पलस माइनस में, दोनों माइनस में रहेगा, दोनों माइनस में है, तो दोनों माइनस में माइनस में इखर बनेगा, चल जल्दी राइट किजिए इजी बना रहे हैं अमर जी इजी बना रहे हैं इजी ठान है इजी को बना see बनाते हैं इजी न इजी बना देता हैं आपको एक दूबार दिखेगा ने इसको सब ग्राप समझ मार जाए और यही ग्राप का काम है हमको एरिया में इसलिए पहले ग्राप बना दिया अगर पहले थियोरी बताते तो आपका उसका थियोरी भूल जाते ग्राप के चले आते इसलिए हम पहले ग्राप ही बताते हैं बारे हैं यही सब राभ आपको आएगा ही इसी का कहँए अरिया निकालें दोफिए इस का इच not प्लने का कहँए इसन डेदेगा टू अक्स प्लॉस इस लाइन का एक्वेशन आपको देदीया 2X plus 3Y is equal to 6, इसका अरिया निकाले यही ग्राप परूएगे भाग देकर कई बताएंगे बार देकर बनाएंगे जीरों से कहां तक लेंगे और इसका ऊरिया निकालना है आपको इस छेत्र का इस लिए पढ़ें अगर आप नहीं सिख लेगा कि अभी प्रेम जी तुरत आए है तुरत्य क्या यह बोज यह क्या स्वाद अच्छा है अभी तुरत आप लिखे हैं गुड मॉर्ड निंग सर फ्रेम जी अच्छुद आप शुथे समझ में नहीं आला है कि समझ में आ जायेगा तुरत्य स्वाटा ने दीजिये अग भुष्टे हैं कि मिटा दूं हो गया है सब का हो गया है इस तो भी बताए है इने लिख लेना सब का हो गया जल्दी बताओ हो गया है हो गया सब का एक जमपल लखिया इस तरह से लिखे तो हम टू एक्स पॉलस त्री वाई इसका ग्राप बनाईए इसी मॉडल पर ले जाएंगे हम क्या है यहाँ वान यहाँ वान लाना है आपको किसे डिवाइड करेंगे दो तरह टू एक्स पलस त्री वाई बते ट्वल इक्वल टू टू ट्वल वाई ट्वल करके कितना हो गया ही वान अलग अलग डिवाइड करो इतना करना नहीं है मन में ही कर लेते आप लोग ट्वल यही आपका सवाल बना, क्या बना होगे ग्राफ, तुरत बना दोगे, तुरत एक्स को 6 पर, वाई को 4 पर, यह होगे, 0, 4, यह होगे, 6, 0, मिला दो, इस ग्राफ होगे आपका, टू एक्स पलस 3Y इसको हम लिनियर प्रोग्रामिंगे भी काम में लाएंगे, याद रखना, को फ़रणना एक टॉपिक, से लिनियर प्रोग्रामिंग प्राब्लम परणा है, उसमें भी वे काम आएगा, इसको दिमाग दिएकर रखे इसी टाइक, सवाल है, वहाँ भी हमको काम आएगा ग्राफ बनाने में, वहाँ भी आपको मैक्सिमाइज और मिनिमाइज परणा है, इसलिए आपको वहाँ भी काम ये आएगा ये कहते थे 11th में पर ये जम करके थोड़ा सा अगर 11th में कोडिनेर जोमेट्री, अलजबराश, जोमेट्री के सब लोग पर ले जम के तो फिर यहाँ प्रावलम अभी नहीं हो था लड़का आप क्या करते हैं कि नहीं हमको जो हैं सवाल बता दीजिए, ये सब क्या है हमको पता नहीं है सवाल बता दीजिए, उसी सवाल में तो फस्ता है लड़का के बल सवाल बनाता है लेकिन उसका जीप मेंने जाना चाहता है और एक्जाम्पल देते हैं और एक्जाम्पल देते हैं इस टाइप से अगर इस टाइप से हो कि दिवाइड पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो तो क्या करेंगे कि यह वहीं घुक्त आएगा । व पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा कि से डिवाइड करेंगे तो यहां क्याबल एक्स और वाई कुछ है नहीं है यहां लेकिन एक्स के साथ दो कर गया इकर गया 3 वार में यहां नहीं करता है इसको आइसा कि 2x बटे 2y एंस और हर नुमिनेटर नुमिनेटर में 2 से डिवाइड जो है उसी से डिवाइड कर दिवाइड यह कर गया यह कर गया पलस yy3 इकल टू 1 निकल गया xy 15 by 2 पलस yy3 इकल टू 1 15 by 2 सारे साथ आप जानते हैं 7.5 7.5 इसा ग्राप पनाओगे इस तरह से 7.50 और यह 0.3 मिलाओगे मिल गया ग्राप हो गया ही 2x plus 3 2x plus 5y इकल टू 15 इस टाइप से भी निकालोगे यह डाइड इस से भाग दे दो यह डाइड निचे आ जाएगा 15 by 2 यहां डाइड भी कर सकते हो इस ताइप से ग्राप कर दे बनाने आपको डाइड बना लेना ग्राप क्या कहोगे 3x plus 5y is equal to 10 देखिए तो आप क्या करेंगे 1 लाने के लिए 1 लाने के लिए आपको क्या करना है 10 से डिवाइड करना है 3x by 10 plus 5y by 10 is equal to 1 यह तो डिवाइड हो गया यह नहीं हुआ तो xy 10 by 3 कर दें पलस y by 2 is equal to 1 10 by 3 3 3 9 3.3 जखोता आपको हो गया इस ताइड अगर आप बनेगा यह 3.3 यह डाइड लिख देना तुम यह भी लिख सकते हो 10 by 3 0 3.3 ही होगा और यह हो यह यह 0 2 या इसको 3.3 0 भी लिख सकते हो as you like this is graph कि निको दिक्कत है तो पूछ सकते हो कि निको दिक्कत है तो पूछ सकते हो इस टाइब का graph any problems any problems कोई problem हो state line में graph में तो बता सकते हैं state line के graph में कोई problem है तो आप बता सकते हैं पूछ सकते हैं को में थादू आप दादू ओ। बनाना है और हम जानते हैं कि आप बनाएंगे उमीद नहीं पुर्ण विश्वास है कि आप बनाएंगे और हम थियोरी देंगे थियोरी के माध्यम से ये सब गराब के माध्यम से है ना आप तुरत बना लेंगे, गर आप खिचने जान जाएंगे तो तुरत खिच देंगे गराप और कहेंगे यही उत्तर होगा क्योंकि आज के देट में आपको पड़ा पड़ सवाल बनाना है, कंप्रिशन का दोड़ है इस कंप्रिशन का दोड़ में अपने से आपको सिखना है बनाने के लिए मिटा दूँ अब देखिए स्टेट लाइन तक मौड मॉडलस का गराफ सिख गये अब हम चलते हैं सरकील का गराफ कैसे बनाएंगे कैसे हम सरकील बनाएंगे उसको देखना है circle पर चलते हैं दिखते हैं यहाँ circle अभी बहुत है trigonometrical function है hyperbola, paravola, ellipse, circle यह सब आपको भनाना है graph कैसे बनाएंगे यह हम आपको बता रहे हैं circle पर भी circle दो प्रकार का होगा circle तो हम लोग जानते हैं यहाँ पर equation दो प्रकार का होता है यहाँ दो प्रकार का भी कहता है equation एक standard equations होता है और एक general equations होता है चुक्के coordinate system में हैं और हम लोग coordinate system में जब पढ़ते हैं तो axis की बात होती है कहाँ पर क्या होगा कहाँ पर circle बनेगा इस पर निर्भर करता है और circle आपको बनाना है कि कैसे बनेगा दिया रहेगा equation circle का तो आपको बनाना है फर्स्ट quadrant में बनेगा कि origin पर बनेगा कि second quadrant में बनेगा कि third quadrant में बनेगा कि fourth quadrant में बनेगा यह आप पर निर्भर करता है घो सकता है एक से इसको touch करके जा रहा है हो सकता है origin को touch करके circle जा रहा है तो कैसा सर्किल जा रहा है यह आप खुद जान जाइएगा कि कैसे बनेगा हम आपको चलते हैं लेकर के देखिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं Standard Equations क्या बताते हैं Standard Equations of Circle Equations of Circle यह Equations है बावू E, Q, U मतापरेन Standard Equations of Circle सर्किल आप जानते भी होंगे कि देखिए भेरी सिंपल होगा इसको पहचान यह Standard Equations है यह क्या है Standard Equations of Circle चुक्छे सरपढ़ाए होंगे आपको इसका देखिए हम बता देखिए Standard Equations है तो यह बता देख कैसे यह आप बना भी सकने हैं इसको इसका Origin देखो Circle बनाओ और यह Origin पर इसका सेंटर होगा कहां सेंटर होगा कल भी बताएते आपको इसका निकाल करके एरिया पायार स्कॉाइट यह Y-axis है X-axis और X कुछने कुछ Radius होगा उस Radius को हम A कह दिये Radius को क्या कह दिये A यहाँ पर कोई Point है P X और Y कोई Point क्या है P X और Y इस टाइप का तो यह बताओ यहाँ से मध डाल दो पहला बात यह दिस्टेंस फ्रमयला जानते हो तूम अगर इसको हम छोड़ भी दें तो O-P की दूरी क्या होगी यहाँ पर दिया गया है O-P बराबर A बता ओपी की दूरी क्या होगी तुम लोग जानते हो डिस्टेंस स्रमला से दूरी सुत्र से एकस मानस जीरो का होल स्क्वार अब फिर वाई मानस जीरो का होल स्क्वार ओपी इकल टू रूट अंडर जीरो घर जाए तर एकस स्क्वार जोर squaring कर दो यानि X square जोर Y square is equal to O P square O P square क्या है यानि X square जोर Y square O P का मान कितना A square जेको था बना equation of circle तो यानि देखो कहने का मक्सद ये हो गया आपका आप ध्यान देना ये अप ध्यान देना X square plus Y square is equal to A square कैसा equation है standard equation कैसा है standard equation धिमाग में रखना कि standard equation of circle है circle है ति इसका देखो तो जब ये standard equation है तो पक्रो इसमें इसका center कहां है लिखेंगे center 0 पर है origin पर है 0 0 radius क्या देंगे radius कितना लिए हो A radius मना तिर्जिया center मना कैंद्र कैंद्र इसका कहां है इसका कैंद्र कहां है 0 0 इसका radius कितना है A square है A square है तो कि इने की A square कहा देना square किस पर radius का square है अगर आपको कोई पूछ देक्जामपल में इसका अग्राप बनाओ ध्यान देना पुछने जाड़े है X square plus Y square to 16 इसका बताओ ये किसका equation है तो तुरत बोलेंगे किस में ले आएंगे किसमें ले आएंगे इसक्वार में ले आएंगे जब इसक्वार में आगया आप तब इसका सेंटर बताओ सेंटर कहां होता जनाब इसका सेंटर कहां होता है इसका सेंटर जीरो पर होता है और इसका रेडियास क्या होगा तब रेडियास क्या होगा फूर अब जखोता है आप बनेगा कहां बनेगा और इजीन पर सरकिल बनेगा यह और इजीन पर यह और इजीन होगे आपका जीरो जीरो और इसका रेडियस कतना होगा फोर किनी को कुछ कहना है तो बोल सकते हैं पूछ सकते हैं किनी को कहीं दिकत है और एक्जामपल दे रहेंगे लेकिन पहले इस झाल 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 हो गया इस टैप का एक्वेशन नहीं समझें इस टैप का एक्वेशन यार रखो दिमाग दिमाग में इस टैप का एक्वेशन रहेगा ते इस्टेंडर् एक्वेशन अफ तर किल है। इसका सेंटर होगा सवारी सं 때문에 होगा इसका सेंटर होगा जिरौ जीरौ और रिडियस जो है इतना वकार अब आगो क्म एग्पिण समझ जाओ गे रही है कि है है कि म्यारी चाल की अνदर रही और संदर को बना रहे यह तो दे большой मां पोड़ा है हम बताते हैं फिर से फिर से को समझाते हैं लिखिये पहले हो गया फिर से बताते हैं देखे कैसे आपको बत क्या दिया रहेगा देखे क्या दिया रहेगा आपको बताते हैं देखे क्या दिया रहेगा आपको गहेगा फाइन दा हूल इर्या अफ़ दा सर्कील एक सिस्क्वार प्लस वाइज इसक्वार इदिकल टूप फोर यही आपका सवाल है एरिया करता निकल लें तो चुक्छे भी एरिया का तो फरमुला हम कल बताये थे आपको लेकिन बताये नहीं है प्रूफ नहीं किया है हम जाएंगे नहीं तब देखिए यहां पर पहले इसक ड्वहल दो गिफंग डीकोषन और मिबद इक्वेशन ऑफ सर्कि या दिया जान गया है एक शिञत उरवाइज क्ल टू पोर बना जल्दी कि द्रोगी त्याक्ट सफें एह पॉर्म फ्र्म सर्थ LA को सु स्क्刚 conducted अगया वर्म अ इस्टेंडर् wing और है विश्टेंडर्ड एक्वेशंस इस्टेंडर्ड एक्वेशंस बता तो अब इस्टेंडर एकवेशंस का सेंटर क्या होगा लिखिएगा center 00 radius बताओ radius 2 अब बताओ ये graph खिचे y y dash x dash x एक्स डेखो पकरना एक दम हम आपको इजी वे बता रहे हैं यही graph है इसी graph खिचना इसका center क्या होगा standard equation इसका center क्या होगा 00 radius 2 तो पकर लिजते हैं हैं आप लोग अभी अगल होगया सіंटर हो रहाव सेंटर है चाप लीजए का चानटी मिटर का दो इसन मात पर लीकोल के यह निवीं में टो चान परनों आप से डी यह भिसता या न खिक का am कि यह अग्यों दिक्क्षा तो पूछो अब बताओ किनको दिक्कत है कि तो पूछो अब समझ माया कैसे कराप बनेगा जब इस समझ माया जाएगा आगा कहता है यह पॉइंट जचान डाझ बीडी इरो तो जीरो जो हो जाएगा यह 0-0 जीरो है से आपका 00 है जखो तो तो हो गया जीरो से ट्वर एडिया जो निकालेंगे एक पार्ट का एडिया निकालेंगे कल बताए था जीरो से जीरो से टू एक पाट कर निकालेंगे चार से मल्टिप्लाय कर देंगे और यह क्या है अब यहाँ y का मान निकालेंगे रूट अंडर तो ydx यही फ्रमूला लगा y का मान निकाल लो यहाँ से क्या निकलेगा y square is equal to 4-2 square इसका आप नवरतन फर्मॉला से आपको बताया गया था इंटिग्रेशन निवरतन फर्मॉला वहां से निकाल करके पूट कर दीजिए आपका निकल जाएगा एरिया कल बताया भी था मैंने अब समझवाया क्या बताईए के, है तो बताये कही दिक्कत है, कि निकोय कोई दिक्कत है, बताये केलियर हुआ, क्या दिया रहे कर में त्रॉत पकड़ लेंगे यह सर्क्राइब का सिर्कील कई है कि यहां ग्री दिये सथ檈 जेंस तलहां में क्या देगा अपको कर बिलिक सकता है सी उन यू आर भी कर फक्रव मिली चब्रम शेचा यहीस कर दो किया दोहना था मैंगे सर С्थ यह दे तेक इस इस को सर्कील निकालेंगे, चुक्विक आप जानते हैं, इसका फ्रमॉला बताया था, एरिया का फ्रमॉला effort अर्या का पिन रही है, कैसे इसको निकालना है? कैसे निकालना है? ग्राप किचने में सिखा रहे हैं मेरा मकसद है सिर्फ आपको ग्राप किचने के लिए इसके बाद तो हम थियोरी मानेंगे आप सवाल देखेगा पचीस को बन गया सब एन सी अती केडिया किचना सब्से बनाएं जिससे गान फोटल आपको मिल जाया लगे नहीं बन गयाए चलिएए अगे बोलें कग मिटा दूँआear भी हो गया होगा इसाज़ट भी हो गया होगा है हो गया है हो बताएंगे एक्स का भी मौन निकाल सकते हैं आप वह आई में जाएंगे उप्रम्लादे बताएंगे तब पता चलेगा किस में बनाना है है नहीं है नहीं मितादू अब देखे जेनरल एक्वेशन ओप एक्वेशन ओप सर्कील जेनरल एक्वेशन क्या है को जेनरल एक्वेशन भी radius कितना है बाबू ए यानि अभी center पर अभी जो है इस पर circle बन रहा था है origin पर center था अब देखें यह करता है कैसा होगा ताब origin पर नहीं होगा अब कहीं भी हो सकता है circle इस type से circle हो सकता है y y rise x 10 और x यह center होगा इसी center को हम hk कहेंगे क्या कहेंगे hk hk कोई point होगा आपकी x और y और यह आपका c मानलो center है तो इस type से this is center अब बताओ इसका आप अभी यह origin पर है नहीं है अब origin छोड़ के जो भी circle बनेगा this is called general equation of circle किसी को हम लोग general equation of circle कहेंगे अब देखो कैसा equation होगा तुम लोग distance परणा जामते हो इसका radius तो कुछ ने कुछ होगा radius को यह माल लेते हैं इसके बादाओ पी सी ब्रावर क्या निकल गया पी सी ब्रावर यह हो प्लस वाई मानस के का होल स्कॉार इसकॉारिंग कर दो फी सी स्कॉार एक्स मानस हको लगर पलस वाई मानस के का होल स्कॉार पी सी एक्स में क्या घटा है, तो पोजेटीन लिखना, रणों को काड़ा, और रैडियास कितना, ती जेनर J 이ीज burnout, शरक बैके कम्से लोग क्या बोलेंगे, इनराल इक्वेशन of circle जल्दी लिखे एक्जामपल भी उधर देने सकते हैं जगा नहीं है जल्दी लिखे इंधर देते हैं आपको एक्जामपल एक छोटा ऐसा देखे आप तूरत पकरेंगे कैसे पकरेंगे कैसे पकरने हम सिखाते हैं तो आसा देखिएगा आपको दे दिया X पलस 2 का होल स्कार पलस X माइन है Y माइनस 3 का होल स्कार is equal to 25 डेव तर नेचर है इस टाइप का एक नेचर देखना पकरना यह पहले आभी हम माइनस देख देते हैं तब पलस देखे देंगे माइनस माइनस तब विचार करना तुम लोग जानते हो फर्स्ट क्वाडेंट में X पोजेटीव Y पोजेटीव सकेंड में X नेगेटीव Y पोजेटीव थर्ड में दोनों X और Y दोनों नेगेटीव और फूर्थ में X पोजेटीव Y नेगेटीव जानते हो कि अंदर में टीक 11 में पढ़ाया गया है कोरिणेट सिस्टम में पढ़ाया गया है हर जिए के पढ़ाया होगा तो देखो तहा है इसका स्कनमें मिल ओव दो प्रकार्वन लेक्षा स्वेSonus क मैंनों जो स्वेosisником तो को मणाओ तो कि न एक्सक्याद की अच ब्राबर को थी करता है यह का माइव लगें टोक थी दी और रेडियस क्रता हो गया रडियstate है इस तर्शेटेस में बनेगा इस तासे मोटा-मोटी बना लेंगे और टू-3 इसका सेंटर क्या होगा टू-3 सब्सक्राइब करें इस तरह से मोटा मोटी बनाओ गए किनी कोई दिक्क्राइब बताओ समझ माया कैसे बनाएंगे इसका सेंटर सब्सक्राइब आया इस समझ में सब्सक्राइब कुछ परिसार है तो कि अन्यों कर दिखा दो करेंगे कल है पर बोला फार एक लिए अध्य कर आप हेम कर आब आव्लए एस पर यहर जाएंगे लगत्क्रील पर जाएंगे प्र admir ह जाएंगे मैं मैट्रिकल पर जाएंगे और exponential पर जाएंगे उसका अब गराफ सिखना है तभी आप से बनेगा तो इसके बाद हम चलेंगे theory पर area का और बन जाएगा तो खेर हम यहीं पर no problem बिल्कुल समझ गए होंगे आप लोग तो हम लोग कल पुना मिलते हैं इसी time में 8-9 में आज भर हमको इजाज़त दीजिए आप लोग time आपका हो गया है दूसरा class भी आपका होगा आप लोग खाईए पिए मस रहे और थ्वासर सवाल को जरूर देखिए क्योंकि time अभी पढ़ने का यही time है आप लोग का पढ़ने का मेनत करने का अगर आप लोग मेनत करते हैं तो कुछ अच्छा हासी लोगा हम यही कहेंगे सुकावना भी हम देंगे और इस्वर से किरपा भी करेंगे आप लोगों के लिए इस्वर से मनाएंगे भी इस्वर का किरपा भी आप लोगों पर रहे यह हम इस्वर से प्रातना करेंगे तो ठीक है हम यहीं बराज इजाज़त लेते हैं कल पुना मिलते हैं ब्रेक के बाद बने रहीएगा तब तक के लिए आपको है वे नाइस दे आपको है वे नाइस प्रातना करेंगे प्रातना करेंगे